जय हिंद दोस्तों, कैरियर पॉइंट परिवार में आप सभी का स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, अगर आप तैयारी कर रहे हैं NTPC एग्जाम की तैयारी करें, NTPC 2020 के एग्जाम की तैयारी करें या आप लोग तैयारी करें group d की, तो मेरे प्यारे साथियों हमने आप लोगों के लिए यहाँ पर 3000 के क्वेश्चन तैयार करे हैं जीके के, जिसके अंदर हम आपको जीके, जीएस और डेली करंट अफेयर की क्वेश्चन आपको मिलेंगे। दोस्तों दोस्तों इस क्लास के अंदर आपको हम डेली 30 क्वेश्चन देंगे और ऐसे हम आपको यहाँ पर 30-30 क्वेश्चन करके 100 वीडियो प्रोवाइड करेंगे, जिसमें आपको टोटल 3000 क्वेश्चन मिलेंगे। तो दोस्तों आपके एग्जाम तक ये 3000 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। तो दोस्तों इस टेस्ट को डेली लगाइए और अगर आप लोग यहाँ पर नए आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। डेली आपके लिए यहाँ पर LIVE_CLASS भी चल रही है, उनको भी अटेंड कीजिएगा। तो दोस्तों तो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अपना एक लाइक ज़रूर दीजिए, क्योंकि दोस्तों आपको एक लाइक और एक शेयर से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपको और अच्छी अच्छी वीडियो यहाँ पर प्रोवाइड करते रहें। तो मेरे प्यारे साथियों लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, तांबा का मुख्य अयस्क क्या होता है? तांबा का मुख्य अयस्क क्या होता है दोस्तों? कमेंट करिए, अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो दोस्तों तांबा का मुख्य अयस्क जो होता है वो कॉपर पाइराइट होता है। क्या होता है? Copper pyrite. Option A आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, ब्लैक लेड का रासायनिक नाम क्या होता है? ब्लैक लेड का रासायनिक नाम क्या होता है? ग्रेफाइट। क्या होता है साथियों? ग्रेफाइट होता है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा यहाँ पर ग्रेफाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 3, भारी स्नेहक के रूप में, भारी मशीन को मशीनों में स्नेहक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? जो भारी मशीन होती है दोस्तों, हैवी मशीन, उनके अंदर स्नेहक के रूप में किसका प्रयोग होता है? किसका होता है? ग्रेफाइट का। ऑप्शन बी आपका सही होगा, स्नेहक के रूप में ग्रेफाइट का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया को। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा, माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा गृह कहा जाता है। किसका? कोशिका का। अगला क्वेश्चन की, फेफड़ों का मुख्य कार्य क्या होते हैं? फेफड़ों का मुख्य कार्य क्या होता है साथियों? क्या होता है? ऑक्सीजन को रक्त में प्रवाहित करना होता है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, मास्टर ग्रंथि कौन कहलाती है? तो दोस्तों मास्टर ग्रंथि किसको कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा पर पीयूष ग्रंथि को कहा जाता है मास्टर ग्रंथि। ऑप्शन डी यहाँ पर पीयूष ग्रंथि सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या होता है? विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या होता है साथियों? क्या होता है? पायरोडॉक्सिन। क्या होता है? पायरोडॉक्सिन इसका रासायनिक नाम होता है विटामिन बी सिक्स का। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? कमेंट कीजिए दोस्तों, अगर आपको पता है कि भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब से हुई थी तो कमेंट करके जरूर बताइए।
उन्नीस सौ पचानवे नाइनटीन नाइन्टी फाइव में भारत में इंटरनेट की शुरुआत की गई थी दोस्तों। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र की स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र की स्थापना कब की गई? तो मेरे प्यारे साथियों पता है तो कमेंट कीजिए, अदरवाइज नहीं तो कोई बात नहीं। यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ सतहत्तर में की गई थी। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत में सेलुलर फोन सेवा कब प्रारंभ हुई थी? तो भारत में सेलुलर फोन सेवा जो है दोस्तों ये की गई थी उन्नीस सौ पचानवे में, नाइनटीन नाइन्टी फाइव में। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक की स्थापना कब की गई? विश्व बैंक की जो वर्ल्ड बैंक है उसकी स्थापना कब की गई थी? तो मेरे प्यारे साथियों ये की गई थी कब? उन्नीस सौ पैंतालीस में, नाइनटीन फोर्टी फाइव में वर्ल्ड बैंक की स्थापना की गई थी। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, बोकारो इस्पात कारखाना किस पंचवर्षीय योजना के काल में स्थापित हुआ? ये हुआ था कब दोस्तों? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर तृतीय तृतीय पंचवर्षीय योजना जो थी उसके अंदर बोकारो इस्पात कारखाना की स्थापना की गई। ऑप्शन ए आपका सही होगा, तीसरी पंचवर्षीय योजना याद रखिएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किससे किया? सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किसके द्वारा किया गया था? तो साथियों ये किया गया था मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। ऑप्शन ए आपका सही होगा, मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, भारत का पहला बैंक कौन सा था? भारत का पहला बैंक कौन सा था साथियों इनमें से बताइएगा। देखिए यहाँ पर दिया गया है हिंदुस्तान बैंक। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर को भारत का पहला बैंक जो है दोस्तों वो हिंदुस्तान बैंक था। और मेरे प्यारे साथियों देखिए एसबीआई जो बैंक है इसकी शाखाएं जो हैं विश्व के अंदर सबसे ज़्यादा जो बैंकों की शाखाएं वो एसबीआई बैंक की, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की हैं, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, नोटों का निर्गमन कौन करता है? जो नोट होते हैं दोस्तों, जो करेंसी होती है उनका निर्गमन किसके द्वारा किया जाता है? तो ये करते हैं दोस्तों कौन? आरबीआई। आरबीआई की फुल फॉर्म क्या है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। और मेरे प्यारे साथियों जो इसका मुख्यालय वो है मुंबई में। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। मेरे प्यारे साथियों अपना लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि देखिए आपके लिए हम मेहनत करते हैं, लाइक तो बनता ही बनता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, नोटों का निर्गमन किस प्रणाली के द्वारा किया जाता है? तो साथियों नोटों का जो निर्गमन होता है वो किस प्रणाली के द्वारा होता है? ये होता है न्यूनतम कोष प्रणाली के द्वारा। किसके द्वारा? न्यूनतम कोष प्रणाली के द्वारा होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, पूरे विश्व में किस बैंक की सर्वाधिक शाखाएं हैं? तो दोस्तों हमने पीछे वाले क्वेश्चन में आपको बताया था कि सबसे ज़्यादा जो शाखाएं हैं वो किसकी हैं? एसबीआई की, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की है। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? मुंबई में। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, आयात निर्यात बैंक एग्जिम की स्थापना कब हुई थी? आयात निर्यात बैंक एग्जिम की स्थापना कब हुई थी? तो मेरे प्यारे साथियों ये की गई थी उन्नीस सौ बयासी, नाइनटीन एटी टू उन्नीस सौ बयासी में एग्जिम बैंक की स्थापना की गई। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या है? जानकी रमन समिति का संबंध किस घोटाले के साथ है? किस घोटाले के साथ है? तो ये है दोस्तों किसके साथ है? प्रतिभूति घोटाले के साथ। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर, याद रखना। जानकी रमन समिति का संबंध प्रतिभूति घोटाले के साथ में है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, किस दिन पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर रहता है? किस दिन पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर रहता है? तो ये रहता है दोस्तों चार जुलाई को। कब? चार जुलाई को जो पृथ्वी है वो सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, पृथ्वी पर अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी होती है? कितनी होती है अक्षांश रेखाओं की संख्या? एक सौ अस्सी, वन एट्टी होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी पर कुल कितनी देशांतर रेखाएं खींची गई? पृथ्वी पर कुल कितनी देशांतर रेखाएं खींची गई थी? तो साथियों कितनी? तीन सौ साठ। ऑप्शन डी आपका सही जगह तीन सौ साठ देशांतर रेखाएं पृथ्वी पर कुल खींची गई हैं, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, अंध महाद्वीप, अंध महाद्वीप के नाम से किसे जाना जाता है? दोस्तों अंधकार महाद्वीप या अंध महाद्वीप के नाम से किसको जाना जाता है? ये जाना जाता है दोस्तों अफ्रीका को। ऑप्शन ए आपका सही जगह अफ्रीका को अंध महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, याद रखिए। नेक्स्ट है, निग्रो कहाँ की प्रमुख जनजाति है? निग्रो कहाँ की प्रमुख जनजाति है? तो मेरे प्यारे साथियों ये है उत्तरी अमेरिका की। ऑप्शन बी आपका सही होगा, उत्तरी अमेरिका की प्रमुख जनजाति का नाम है निग्रो, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो दोस्तों देखिए सबसे छोटा जो है वो ऑस्ट्रेलिया है। ऑप्शन डी आपका सही होगा। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया जो है ये छोटा है, सबसे बड़ा कौन सा है? तो मेरे प्यारे साथियों सबसे बड़ा कौन सा है? एशिया महाद्वीप, ये सबसे बड़ा, ठीक है, सबसे बड़ा है एशिया, और सबसे छोटा जो है वो है ऑस्ट्रेलिया, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, the shape of the beast किसकी कृति है? The shape of the beast ये किसकी कृति है? तो दोस्तों किसकी है? ये अरुंधति रॉय की। किसकी? अनु-, अरुंधति रॉय की है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, माउंटबेटन योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? माउंटबेटन योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था साथियों? क्या था ये? भारत का विभाजन। जो माउंटबेटन योजना आई थी दोस्तों उसका मुख्य उद्देश्य जो था ये यही था कि भारत का विभाजन करना। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, रामकृष्ण परमहंस का वास्तविक नाम क्या था? रामकृष्ण परमहंस का वास्तविक नाम क्या था? ये था दोस्तों गदाधर चट्टोपाध्याय। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा गदाधर चट्टोपाध्याय रामकृष्ण परमहंस का वास्तविक नाम था, याद रखना।
नेक्स्ट देखिए, सीयू की किसके द्वारा लिखी गई? सीयू की किसके द्वारा लिखी गई? तो मेरे साथियों ये लिखी थी चीनी यात्री हवेनसांग। जो हवेनसांग था चीनी यात्री, ये कौन था दोस्तों? चीनी यात्री था हवेनसांग, और ये इनके द्वारा लिखी गई थी सीयू की। ठीक है, याद रखना, ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, और इस सीरीज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, शाह आलम द्वितीय किसके काल में मुगल सम्राट था? शाह आलम किसके काल में मुगल सम्राट था? तो दोस्तों ये था रॉबर्ट क्लाइव के काल में। ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव के काल में शाह आलम द्वितीय सम्राट था। ऑप्शन सी आपका सही होगा। तो दोस्तों आज के क्वेश्चन यहीं पे कंप्लीट होते हैं। दोस्तों अगर कोई भी आपका डाउट है तो रेलवे एग्जाम को लेकर या क्वेश्चन को लेकर आप हमें कमेंट करके बताइए, हम आपके डाउट यहाँ पर हर क्वेश्चन का हर कमेंट का जवाब आपको जरूर देंगे। कमेंट करके जरूर बताइए आपको सीरीज कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे। और दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर अच्छे लगे हो, क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो इस वीडियो को अपना एक लाइक जरूर दीजिएगा दोस्तों, और दबा के इसको फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम पर शेयर भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।